वेलो गाई साब का सुवागत है मेरे व्यूटू चैनल में और आज अपने पास है चार टोए कार, तो चलिए अभी करते है अन्बोक्सिंग, पहले नमबर पे हम अन्बोक्सिंग करेंगे अपनी जीप की, ये देखो यार, डब्बे कंदर भी किनी प्यारी लगती है, तो रहां पर देखिए यह जीप है और पीछे श्टेप निभी जीप का श्टिगर दिया है और इदेखो मुझे लगता है इसके यह जो जारों डोर है यह कुलते भी यह दिखूँ आइस और पीछे की डिगे भी कुलती है यह देखो कितनी प्यारी लग रही है यह आगे लाइट है वाई सब खतना एलो विल भी इसके बहुत है और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफी मजबूत है यह देखो यह मेटल की है तो नीचे यह देखो इसको निकालते हैं भार हम अभी ऐसी गाड़ियों का पहली बार अंबॉक्शिंग करें क्या है इसका कुछ बटन बटन तो दिया हुआ नहीं है सिर्फ यह दिया था सायद चलाने पर होगा यह देखो गाई साउंड देखो जैसे गाड़ी अभी बेस कर रही है यह देखो जैसे आगे के टायर मुझे अभी आटरी है अच्छी की ब्रेक लाइट चलती है यह देखो काफी अच्छा प्रोलेट है तो अभी एंबॉक्सिंग करते हैं हमने दूसरे बॉक्स की इसमें कौन सी गाड़ी है यह हमें भी नहीं पता तो यह देखो कमपनी ने काफी अच्छी तरीके से पीकी औ वहाई, इतनी उसम है, और इस पर यहाँ पर एक्ष्टा इंजन भी है, और साइद इसके भी डॉर कुलते हैं, जी देखो कैसे आवाज करने लगे दोर कुलते हैं, और डॉर बंद करने पर लोक होगी गाड़ी, कमाल के फिचर यार, इसके देखो यह लाइट है, इतनी उसम ह पर इतना भी नियले खिलर में, और यह ब्रेक लाइट है, भूत ही अच्छी है, प्रॉत गालाशीक फिल कर देख से यह रिल हो, और साइद इसके डिगी खुलती है, यह देखो, इसके दोर, देखो कैसे आवाज है निकाल दी है, और इसमें एके सीट है, अंदर एके सीट कमेंट करके बताना जो ओरिजिनल गाड़ी होती है उसमें दो है या एक ही आती है तो अब इसको रखते हैं साइड में यह अपनी साइड मर्श्टडीज की है ओ बाई साब यह देखो इसका जो कलर है इसकी जो बिल्ड क्वालिटी वो काफी अच्छी यह जो मर्श्टडीज का लोग है अब काफी यूनिक लग रहा है बिल्कुल रियल सी लग रही है यह देखो इसके डोर्स गोहने पर कोई आवाज नहीं आ रही है जैसे अपने वस्टेंग में देखो यहां पर इंजन होता होगा साइधिन का यह आगे होता होगा कंफरम नहीं है आगे से बंव आप प्लता है यह देखो बंवनट के अंदर इंजन के अंदर इंजन है ये पूरा स tapes Šा बनृट और यह रिखो और ये कैसी वाजा निकालती है यह जो हाि इसके यह एध तो बिलेक है और ये बिलेक येलो कलर हो ये अपनी वाइट कलर में जीप वेगें इसके बुक्स पर देखो इतनी गाड़ी चपी है ये गाड़ी प्राइवेट करना थी है ये मैं लोग रोइल्स रोइवेंट ले सारी हो गई तो अभी इनकों रखते हैं साइड में और निकालते हो बाहर देखते हैं ये कैसी है ओ भाई इन सबसे काफी बड़ी है ये देखो ये तो बिलकुल बच्चे से लग रहे हैं इसके सामने और इसका कलर वाइट और ये माश्रीज का लोगो एम नाइन फॉर्स नाइन ये देख ये देखो और उपर संद्रूप भी दिया है ये पहली कार इसमें संद्रूप दिया बाकि इनमें नहीं है और ये साइड ये कैसे कुलता है ये देखो बूट स्पेस भी है संद्रूप पुलता है ये संद्रूप नहीं कुलता है साइड इंजन का कुलता होगा ये देखो इ कर दिखे नियुक्री को पिछे टी लाइट कामनी कर रही है अब ही देखो इन सबसे अच्छी काड़ी कौन सी आप कमेंट करके बताना और वाड़ी हो कितने अच्छी लग रहे हैं अब इनको कड़ें स्टार्ट यह अपनी मस्मीन्स नमस्ते में जीएगो सबसे पहली है अच यह तो इसकी लगी है अब ही हम इन चारों को ले जाएंगे रोड पर इन चारों के करेंगे रेस और देखते हैं कि सबसे ज्यादा पाउरफुल कौन सी है तो सबसे पहले हम रेस करेंगे हमने जीफ मेंगा और और चार्ज रखी तो अब है तो अब है तो अब हम कराते हैं ठागों को ठागों को अपनी जीफ में काफी से बज़ेंगे दोगों किने जोड़ता परमानी तो मस्ट्री जीफ वेगन और जीफ के पीज़ेंगे हम कराते हैं ले करते हैं तो अब हम अपनी चारू सुपरकार करते हैं रेस और देखते हैं इन सब में सबसे ज़्यादा पाउस कौन और यह चालू लुक में बहुत ही खतनाक है और भूती ज़्यादा पाउस तब ही करते हैं रेस को स्टार्ट तो इस के स्टार्ट होते हैं दोर ताज़े में हमने काफिस्पिक पखले और सेकंड नमबर के चलिए जीप यंगल लेकिन जीप सब को पीछे छोड़ दिया सारी भाड़ियां से कभी पीछे रह रहे हैं यह आपको वीडियो अच्छा दो गया है तो लाइक शेर एंजमियों तो सब्सक्राइब करना